ये दंगा होने का मूल कारण गोधरा की ट्रेन को जला देना था। 60 लोगों को, 16 दिन की बच्ची को मां की गोद में बैठे हुए जिंदा जलते हुए मैंने देखा है। मेरे हाथ से अग्नि संस्कार किया है मैंने गोता गांव में। इसके कारण दंगे हुए थे और आगे जो दंगे हुए हैं वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड थे। रिजर्वेशन का आंदोलन हुआ, दंगों में कन्वर्ट कर दिया गया।
जब वो गोधरा से बॉडीज लेके गए थे अंतिम संस्कार के लिए, तब आपको लगा था कि ये there will be a blowback, मतलब कि कोई प्रतिक्रिया होगी?
देखिए, उस वक्त किसी को सोचने की सुध-बुध ही नहीं थी, इसलिए क्योंकि सबसे बड़ा प्रश्न ये था कि जो 59 लोग मारे गए हैं इनके परिवार को उनका अंतिम संस्कार भी न करने देना, और कोई प्रोफेशनल इनपुट ऐसा नहीं था कि भाई इतनी बड़ी मात्रा में रिएक्शन आ जाएंगे।
तो बॉडीज को परेड कर दिया गया था क्या मैं?
परेड नहीं करा है, ये गलत प्रचार है। 16 सिविल अस्पताल में ले गया गया और बंद एम्बुलेंस में उनके परिवार वाले अपने घर पर ले गए।
आप हॉस्पिटल में थे उस वक्त, क्या देखा आपने उस दिन?
मैं खुद हॉस्पिटल में था। क्या देखना क्या था, जली हुई लाशें थी, दुख ही दुख था, आक्रंद था।
नमस्ते। तो भाइयों और बहनों, Supreme Court ने इस देश की सबसे बड़ी और सबसे लंबी चलने वाली पॉलिटिकल इंडस्ट्री को समाप्त कर दिया, उसकी इतिश्री कर दी और साथ में यह भी कह दिया कि ये पूरा का पूरा कार्यक्रम जो था वो प्रायोजित था। मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ? मैं बात कर रहा हूँ ज़किया जाफरी की उस पिटिशन के बारे में जिसमें उन्होंने हाई कोर्ट द्वारा पूरी तरह से प्रशासन को clean chit दिए जाने के बाद, नरेंद्र मोदी को clean chit दिए जाने के बाद भी Supreme Court में यह कह के आवेदन किया था कि इसमें जो है वो षड्यंत्र का जो एक बिंदु है वो रह गया है। इसमें राज्य सरकार और जो प्रदेश के मुख्यमंत्री थे वो इसके अंतर्गत सम्मिलित थे, इसलिए इस षड्यंत्र के पहलू का भी परीक्षण किया जाए। तो आपने अमित शाह जी का इंटरव्यू भी सुन लिया होगा। अमित भाई ने पूरा दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। तो सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि Supreme Court ने क्या मुख्य बातें कही। Supreme Court ने यह कहा कि स्टेट गवर्नमेंट की फेलियर उसको किसी भी प्रकार से इस प्रकार की असाधारण अवस्था में, इस प्रकार के असाधारण सिचुएशन में ये नहीं माना जा सकता कि चूंकि यदि स्टेट गवर्नमेंट किसी कारणवश फेल हो गई हो, चरमरा गई हो उसकी व्यवस्था, तो इसका मतलब है कि उसके अंतर्गत कोई षड्यंत्र हुआ।
उन्होंने उदाहरण दिया, उन्होंने उदाहरण दिया कि जैसे कोरोना हुआ, कोरोना के समय लगभग सभी प्रदेशों की सरकारें चरमरा गईं, क्योंकि उसका प्रकोप इतना अधिक था, इतने कम समय में था कि उनको संभलने का मौका ही नहीं मिला। उनको एक समय ऐसा आया कि वो पूरी तरह से, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं ओवरवेल्म हो गई, यानी कि जैसे कि एक जबरदस्त लहर आई हो समुद्र की और वो सब कुछ बहा ले गई हो, इस तरह की एक सिचुएशन उत्पन्न हुई कोरोना के समय। तो यह मानने में कोई भी अतिशयोक्ति नहीं होगी कि इसी प्रकार का एक इसी प्रकार का एक हादसा वह गुजरात दंगा था, जिसका मुख्य कारण क्या था? उसका कारण था गोधरा की ट्रेन बर्निंग, गोधरा की ट्रेन में आग लगाना, जिसमें उनसठ निरपराध स्त्री पुरुष बच्चे वे जलकर राख हो गए थे, जलकर लकड़ी हो गए थे। इसलिए Supreme Court ने यह माना कि उसके विरुद्ध जो प्रतिक्रिया हुई वो इतनी भयानक थी और होनी चाहिए थी, क्यों ना हो। क्या इस देश में हिंदू इसलिए हैं कि उनको ट्रेनों में जला दिया जाए? ये क्या उन्नीस सौ सैंतालीस का पार्टीशन का राज है जिसमें मुसलमान हिंसक भीड़ें जो चाहेंगी वो कर लेंगी? तो प्रतिक्रिया थी गुजरात में, वो प्रतिक्रिया थी। और ये कहा भी था, आपको ध्यान हो कि नरेंद्र मोदी का वो स्टेटमेंट है जिसको जो हमारी मीडिया है, लुटियंस मीडिया, उसने बहुत ट्विस्ट करके दिखाया। नरेंद्र मोदी ने उस समय कहा था कि क्रिया हो रही है और प्रतिक्रिया हो रही है, हम चाह रहे हैं कि न तो क्रिया हो और न प्रतिक्रिया हो। तो जिस क्रिया की ओर वो इंगित कर रहे थे वो क्रिया क्या थी? वो क्रिया थी गोधरा की ट्रेन की आग। वो क्रिया थी जो जानबूझकर लगाई गई थी। बाद में आपको पता है कि नानावटी कमीशन ने भी और आपके पुलिस की जांच ने भी ये सिद्ध कर दिया, और उसमें जितने भी लोग लिप्त थे वो सारे के सारे न केवल मुस्लिम थे, उसमें कांग्रेसी थे। और क्योंकि एसआईटी गठित हो गई और बहुत सारी गठित हो गई, एक जो एंगल जो है जिसको एग्जामिन किया जाना था, जिसका परीक्षण किया जाना था राष्ट्र के स्तर पर, वो बाद में चूंकि यहाँ सोनिया जी की सरकार आ गई, वो कभी उसका परीक्षण हुआ ही नहीं। और वो ये था कि इसमें आईएसआई का हाथ था या नहीं था। और मुझे लगता है कि यह सत्य भी किसी न किसी दिन सामने आएगा, क्योंकि आईएसआई के पिट्ठू, आईएसआई के दलाल, वो सब हमारे देश में बैठे हुए हैं। जो फिफ्थ कॉलम है पाकिस्तान का और जो आइडिया है पाकिस्तान का, जिसको मैं कहता हूं कि पाकिस्तान जो है वो केवल एक टेरिटरी नहीं है, केवल एक धरातल नहीं है, केवल एक क्षेत्र नहीं है, पाकिस्तान एक आइडिया है, एक सोच है, एक विचार है।
और उसी पाकिस्तान के आइडिया को, सोच को, विचार को हम लगातार बेनकाब आपके सामने करते आए हैं, करते रहेंगे। गुजरात का गोधरा कांड वही एक पाकिस्तान का विचार, पाकिस्तान का आइडिया, पाकिस्तान के आइडिया का कार्यान्वयन था और उसकी प्रतिक्रिया में गुजरात के दंगे हुए और उस गुजरात के दंगे में जो दंगे में मारे गए, उसके बाद पुलिस की गोलियों से जो ढाई सौ लोग मारे गए, उसमें से दो सौ से अधिक हिंदू थे, लेकिन उसमें मुसलमान भी थे। तो इसका मतलब दंगा दोनों तरफ से था, दंगा दोनों तरफ से था। लेकिन हमारा लुटियंस मीडिया नया नया उस समय जोश से भरा हुआ और नया नया लाइव टेलीकास्ट का जो है एक प्रकरण चालू हो रखा था और उसने इस पहली बार इसको एक लाइव दंगे के रूप में प्रस्तुत किया और पूरी तरह से जो उसकी पीछे कारण थे उनको दबाकर और केवल एक पक्ष को प्रस्तुत करके इस प्रकार प्रस्तुत किया कि जैसे कि हिंदू अत्यंत रक्त पिपासु होते हैं। ना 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 ना, हिंदू रक्त पिपासु नहीं होता है। हिंदू आत्मरक्षा करता है और आत्मरक्षा का अधिकार इस देश के कानून ने हिंदू को भी दिया है। इसलिए अमित शाह जी ने बताया, जो उनका इंटरव्यू है उसमें वो कह रहे हैं, वो स्पष्ट रूप से कहते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। क्या कह रहे हैं वो कि ये हमें इसका अनुमान ही नहीं लगा कि प्रतिक्रिया इतनी भीषण होगी। सुप्रीम कोर्ट भी यही कह रहा है और सुप्रीम कोर्ट तो ये भी कह रहा है कि ये तो पूरी तरह से तीस्ता सेतलवाड़ ने ज़किया जाफरी के जो भावनाएं हैं उनका लाभ उठाकर इसको लगातार जीवित रखा है और तीस्ता सेतलवाड़ के लिए कार्रवाई की भी सिफारिश की है। वही तीस्ता सेतलवाड़ जिनको फोन पर जमानत मिल जाती थी एक जमाने में, याद है आपको, फोन पर। तो ज़किया जाफरी का नरोडा पाटिया केस है जिसमें उनके पति एहसान जाफरी जो थे वे मारे गए थे जब भीड़ ने उनके घर पर आक्रमण कर दिया था। उसकी स्थिति क्या है, कुछ लोग कहते हैं उनने गोलियां चलाई थी जिसके कारण भीड़ और उग्र हो गई और भीड़ ने उग्र होकर उनके पूरे घर को और उसके साथ में उनके आसपास के कई घरों को आग के हवाले कर दिया जिसमें कोई पैंसठ लोग मारे गए थे। उसकी भी जांच हो चुकी है, उसके जो अपराधी हैं उनको सजा भी दी जा चुकी है। ऐसा नहीं है कि नरोडा पाटिया में लोगों को सजा नहीं मिली है, लेकिन उसको ये कहना कि इसमें तो सीधे सीधे मुख्यमंत्री का हाथ था, क्योंकि संजीव भट्ट जी जो है एक प्रायोजित आईपीएस अधिकारी, वो कह रहे हैं या कुछ और लोग कह रहे हैं। हरेन पांड्या जी का नाम लिया जाता जो इस दुनिया में नहीं। तो यह झूठ पूरी तरह से उजागर हो चुका है और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया है। अब हमारे ये कॉटेज इंडस्ट्री जो चल रही थी गुजरात दंगों वाली इतने समय से, मुझे लगता है कि अब जाकर 20 वर्ष बाद अब इसका पूर्ण पटाक्षेप हो गया है। अब कुछ भी नहीं बचा जिसके नाम पर ये गुजरात दंगों को और भुनाएंगे। गुजरात दंगों की त्रासदी बहुत सारे लोगों ने झेली है, जो इसमें काल कवलित हुए उनके प्रति हमारी संभावनाएं हैं, लेकिन उससे भी अधिक नरेंद्र मोदी ने और हिंदू समाज ने, विशेषकर गुजरात के हिंदू समाज ने इसका दंश झेला है। जिस प्रकार से उसको बदनाम किया गया, जिस प्रकार से उसको रुसवा किया गया, जिस प्रकार से उसकी मानहानि की गई, और सारी मानहानि को, सारे दंश को अब सुप्रीम कोर्ट ने एक प्रकार से पूरी तरह से समाप्त कर दिया है। अब हमारे पास पुनः गर्व से सर उठाकर चलने का ये समय है कि देखो तुम लोग कितना झूठ बोल रहे थे, तुम लोग कितना आपस में मिलकर ये लुटियंस वाले, ये कबाल वाले, ये तीस्ता सीतलवाड़, ये सारे के सारे धंधेबाज, ये सब मिलकर किस प्रकार से सबको बदनाम करके ये साजिशन ये सिद्ध करने का प्रयास कर रहे थे कि ये तो एक प्लानिंग से दंगा हुआ था, ये प्रतिक्रिया नहीं थी, इसीलिए कभी भी गोधरा की बात नहीं होती है, सदैव गुजरात दंगों की बात होती है। ऐसा क्यों? यह सोच विचार का प्रश्न है। और पुनः मैं धन्यवाद दूंगा माननीय उच्चतम न्यायालय का कि उन्होंने अंततः दूध का दूध पानी का पानी कर दिया। अमित शाह जी ने, अमित भाई ने बहुत अच्छे तरीके से ये समझाया है और बताया है। और यह भी हमें सभी को यह सोचने का प्रश्न है कि जो पंचमकार तत्व हैं, इनको अब सौ फीट गहरे गड्ढे में डालकर ऊपर से लोहे का बुरादा डालकर इनको उसमें पूरी तरह से दफना देने की आवश्यकता है। आप सभी को एक बार पुनः धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।